हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, good afternoon. Special guruji GM में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, यदि आप मेरे चैनल में नए नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें तथा सब्सक्राइब करना ना भूलें। फ्रेंड्स, आइए हम लोग आज ये, ये पेट परीक्षा को लेकर के जो भी खबर है उसको हम डिटेल आपको बताते हैं। ये देखिए, अमर उजाला की खबर है। पर्चा लीक होने की अफवाह, यूपी अधीनस्थ सेवा चयन बोर्ड की पीईटी का मामला, मंगलवार को हुई थी परीक्षा। फ्रेंड्स, पर्चा लीक होने की अफवाह ये झूठी है। आइए देखते हैं इसको डिटेल में। यूपी अधीनस्थ सेवा चयन बोर्ड की मंगलवार को हुई प्रारंभिक परीक्षा का पर्चा लीक होने की अफवाह है। हालांकि बोर्ड ने प्रश्न पत्र लीक होने से इनकार किया है। ये देखिए फ्रेंड्स, इसमें महत्वपूर्ण तिथियां हैं UPSSSC की। मंगलवार को हुई उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन बोर्ड की प्रारंभिक पात्रता परीक्षा पीईटी का पर्चा लीक होने की अफवाह है। राज्य के 75 जिलों में कैमरों की निगरानी में पहली बार परीक्षा हुई कहा जा रहा है। इसके बाद भी पर्चा सोशल मीडिया में वायरल हो गया है। यूपीपीएससी के कार्यवाहक अध्यक्ष ओम ओम नारायण सिंह ने इन अफवाहों का खंडन किया है। उन्होंने कहा है कि किसी भी तरीके का कोई पेपर लीक नहीं हुआ है। जो भी पेपर वायरल हो रहा है वह गलत और फर्जी है। सोशल मीडिया में जो पर्चा वायरल हो रहा है वह गलत है। बता दें, मंगलवार को यह परीक्षा दो पालियों में हुई। इसमें बीस लाख तिहत्तर हज़ार पाँच सौ चालीस उम्मीदवार शामिल हुए थे। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे दिया है, ये भी पढ़ें। यह देखिए, UPSSSC PET 2021 परीक्षा के बाद किस किस पदों के लिए कर सकेंगे अप्लाई, बोर्ड ने कर दी है सूचना जारी। आइए देखते हैं कौन कौन सा पद है, विस्तार से समझिए। देखिए, पेट के बाद आवेदन के मौके। फर्स्ट है राज्य कृषि उत्पादन मंडी परिषद संयुक्त संवर्ग में। देखिए नेक्स्ट पोस्ट है सम्मिलित अवर अभियंता संगणक एवं फोरमैन में। नेक्स्ट है सम्मिलित अवर अधीनस्थ सेवा सामान्य चयन। नेक्स्ट है राजस्व लेखपाल। नेक्स्ट है स्वास्थ्य कार्यकर्ता व समान योग्यता वाले अन्य पद। नेक्स्ट है सहायक सांख्यिकी अधिकारी एवं सहायक शेष अधिकारी सांख्यिकी।
नेक्स्ट है वन रक्षक एवं वन्य जीव रक्षक, सहायक बोरिंग टेक्नीशियन। नेक्स्ट है सहायक अवर अभियंता, उप वास्तुविद। ये देखें, ये नेक्स्ट है कृषि प्राविधिक, गन्ना पर्यवेक्षक व समान योग्यता वाले अन्य पद। नेक्स्ट है सम्मिलित तकनीकी सेवा। नेक्स्ट है ग्राम पंचायत अधिकारी एवं ग्राम विकास अधिकारी। नेक्स्ट है कनिष्ठ सहायक आशुलिपिक। नेक्स्ट है प्रयोगशाला प्राविधिक, एक्सरे प्राविधिक व अन्य समान योग्यता वाले पद। फ्रेंड्स, इस इसमें जो है आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। यूपीएसएससी लेखपाल 2021 पेट के बाद लेखपाल भर्ती में होना है शामिल, तो दस्तावेजों को रखें तैयार। फ्रेंड्स, इसकी जल्द ही निकलने वाली है, NOTIFICATION jari हो गई है। ये देखिए, लेखपाल भर्ती के लिए UPSSSC द्वारा जल्द ही NOTIFICATION jari किया जा सकता है। सात हज़ार आठ सौ बयासी पदों पर होने वाली भर्ती के लिए नवंबर माह में परीक्षा का आयोजन किया जाना है। आइए यहाँ देखते हैं। उत्तर प्रदेश में 24 अगस्त को प्रारंभिक पात्रता परीक्षा पेट का आयोजन किया जा चुका है और अब इसमें शामिल होने वाले अभ्यर्थियों को अन्य भर्तियों का इंतजार है। गौरतलब है कि पेट के आयोजन के बाद UPSSSC द्वारा मार्च 2022 से पहले लगभग बाईस हज़ार पदों पर भर्तियां निकाली जानी हैं और इन भर्तियों में शामिल होने के लिए पेट में उत्तीर्ण होना आवश्यक है। UPSSSC द्वारा निकाली जाने वाली इन भर्तियों में लेखपाल के सात हज़ार आठ सौ बयासी पदों पर होने वाली भर्ती भी शामिल है। लाखों लाखों अभ्यर्थी बेसब्री से इस भर्ती का इंतजार कर रहे हैं। देखिए कब तक NOTIFICATION jari हो सकता है। NOTIFICATION लेखपाल भर्ती के लिए यूपीएसएससी UPSSSC जल्द ही NOTIFICATION jari कर सकता है। गौरतलब है कि इस भर्ती के लिए UPSSSC ने नवंबर माह में परीक्षा कराने का ऐलान किया है। इस भर्ती में शामिल होने के लिए अभ्यर्थियों का पेट में उत्तीर्ण होना आवश्यक है, इसलिए यह उम्मीद लगाया जा रहा है कि इस भर्ती के लिए UPSSSC PET के परिणामों की घोषणा के बाद NOTIFICATION jari कर कर सकता है। फ्रेंड्स, ये देखिए इसमें क्या क्या है। शामिल होने के लिए इन डॉक्यूमेंट की भी पड़ सकती है ज़रूरत। इस भर्ती में शामिल होने के लिए ज़रूरी डॉक्यूमेंट की जानकारी तो नोटिफिकेशन जारी होने के बाद ही सामने आ पाएगी, लेकिन अभ्यर्थियों को नीचे दिए गए इन डॉक्यूमेंट को पहले से तैयार रखना चाहिए। इन डॉक्यूमेंट को तुरंत नहीं बनवाया जा सकता है, इसलिए अभ्यर्थियों को इन्हें पहले से तैयार रखना चाहिए ताकि आवेदन करने के लिए ज़रूरत पड़ने पर वो इसका इस्तेमाल कर सकें। बारहवीं का सर्टिफिकेट लेखपाल भर्ती के लिए आवश्यक शैक्षणिक योग्यता के रूप में बारहवीं पास होने का सर्टिफिकेट मांगा जा सकता है, इसलिए अभ्यर्थियों के पास यह सर्टिफिकेट होना आवश्यक है। ये देखिए, ट्रिपल सी सर्टिफिकेट लेखपाल भर्ती के लिए आवेदन करते समय अभ्यर्थियों को triple C course on computer concept certificate की भी आवश्यकता पड़ सकती है, इसलिए अभ्यर्थियों को इस सर्टिफिकेट को अपने पास तैयार रखना चाहिए। ये देखें, जाति प्रमाण पत्र इस भर्ती में एक निश्चित आयु तक के अभ्यर्थियों को शामिल होने की अनुमति दी जाएगी। हालांकि आरक्षित श्रेणी के अभ्यर्थियों को नियमानुसार उम्र में उम्र सीमा में छूट का लाभ मिलेगा, इसलिए आरक्षित श्रेणी के अभ्यर्थियों के पास संबंधित जाति का प्रमाण पत्र होना आवश्यक है। फ्रेंड्स, यदि जाति प्रमाण पत्र नहीं रहेगा तो उनको आयु का वो एज रिलैक्सेशन नहीं मिलेगा, छूट उसमें। फ्रेंड्स, वीडियो समाप्त होता है। नेक्स्ट वीडियो के साथ फिर हाजिर होंगे, तब तक के लिए गुड आफ्टरनून, टेक।